तो दोस्तो स्वागत है आप लोगों का एक फिर से नए विलोग में तो दोस्तो आज की जो वीडियो है वो भूती जवरजस्त होने वाली है क्योंकि कि दो माईने पहले किसी कस्टूमर ने फ्रीज लिया था और उसका फ्रीज का कंप्रेसर है वो कम लाइट के वेज़ से खराब हो गया है तो फ्रीज तो कुसी और कंपनी का और प्राइबेट में वो कराना चाह रहा ठीक है तो हमारे पास यह LG का जैनमन कंप्रेसर है और आज भिजिमें इसको डालने वाला हूं और देखने वाला हूं किस प्रकार से आप लोगों को डिखाऊँगा कि किस प्रकार से कमप्रेसर को डालाजाता है ठीक है तो चलिए देखते ौर डालते appointments को तो डालते हैं कर्स्टूमर के गर और यह है हमारा फ्रीज जिसमें memory maker हम चैं नियू फ्रीज है जो की कस्टूमर अभी धंक से चला भी नहीं पाया था ठीक है तो इसका कंप्रेशर हम चेंज करेंगे आज सबसे पहले देखी क्या करेंगे यह जो नट होते हैं सबसे पहले इसके और और पधार और आपर आत्रे हडी को तो हरा ने कांध pp करते पाप को काटे नहीं जाएंगे इसके बाद इस लेंडर से जैसे मैं निकाल रहा हूं इस लेंडर से आप लोगों को बड़े असान तरीके से यह पाइप जब इसको गरम करेंगे तो हमारे इस प्रिकार से पाइप निकल जाए ने ठीक है कि आप लोग देख सकते हैं में निकल्सरा में बड़े भी जाती है सी वीजियो में बता हूंए यह हमारे पास adults आन्यू कंप्रिशर देखते हैं इसके साथ क्या क्या मिलता है सबसे पहले इसके साथ एक बिल आयेगा जो कि हमारा राएक बिल होता है कितने का वा से बास क्छिए इस तरीके से हमारा original compressor पैक आता है एक दम पन्नी पैक ठीक है उसके बाद यह इसका बिल्स बगरा यानि कागज बगर आते हैं यह पन्नी आती है और यह आता है हमारे compressor यह हमारा compressor ठीक है जो LG brand है इसके अंदर और कुछ नहीं सिर्फ गत्ता है अंगत्य के अंदर और यह हमारी यह पन्नी में पैकेस में भी मैं आप लोगों को दिखाऊ हुआ खाल का एक बार क्या क्या समान दिया हुआ है फिस इस में घुटके दिए हुए और और ओर ऑड़िनल और लोकल या निंद यानि के χi slippe और और लीजे आटे इसमें जड़्छ में लगें sì तो सबसे पहले सके प्रिकारों से शारे धा लेंगे उसके प्रक्राइब से मिनिकाला था उसम्हें कंप्रेसर को भाण करा देंगे अब देखे हमारा जो कंप्रेसर है बहुत ही अराम से बैठ चुका उसके बाद यह वाले जो इसकी रवड़ होती है उनको बड़े ही आसान से निकाल देंगे बाहर को कर देंगे अब इसके जो पेच हमने खोले थे उन पेचों को दुवारा टाइट करेंगे आप लोग देख सकते हैं Ohh ओ कि दोस्तोब तो दोस्तोब गुट के आप लोगों को सैट करने के बाद अभिसका जो vaccinated नहीं लगएंगे के जितना वह पॉइपिंग हमने पहले बचाइथी उसी प्रकार से पाइप भी जोड़नी एप लोगों को पाइप इंदर सा इदर नहीं करने हैं कुछ ताके पर सबसे ज़्यादा आप लोगों को फोकस करना ठीक है क्योंकि ऐसा होता है कभी-कभी हमारे जो टाके बुलिकीज हो जाते हैं ठीक है यानि कुछ तमय चलने के बाद लिकीज क्यों होते हैं क्योंकि टांका अच्छे तरीके से लगा हुआ नहीं होता जो ब्रीजिंग हमारा हीट हो चुका है अब यहाँ पर हम टांका मारेंगे यह जो टाके हैं आप लोगों को बड़ी हाद जवर्ज़स परिके समाने हैं जिससे बाद में प्रोब्लम नहीं पड़े अगर आप लोग गैट डालें गैस का कोई भी नुक्सान नहीं हो ठीक है सक्षन लाइन औ थंदेख सकते हैं अब इससे यहां पर जोड़ेंगे जो हमारा पिनवाल है जो एकन गैस अपर दालने का इसको भी हां पर जोड़े पर फिल्ट है तो मैं बताऊ हुआ कुछ लोग यहां पर कैप्ललर करते हैं कुछ लोग कापी अलग अलग दरकार से गैस डालते हैं मगर म फाइनली जो कंपनी थ्रू आता देखिए इस प्रकार से वही गैस डालता हूं ठीक है यानि उसी से गैस डालता हूं जो मतलब जैनमन चीज़ है अब देखिए सेरा सिस्टम हमने जोड़ दिया है अब कभी कभी ऐसा होता है इसमें काफी सारी कचला चला गया होगा जितना धूआ बगारा वो चला गया होगा उसको बहार निकारने के लिए हमें वैक्व्यूम पंप का इस्तेमाल करना चाहिए ठीक है अब यहां पर मैं क्य जितना भी कच्रा आई है यह ठीक है जब भी आप लोग फ्रीज में गैस डलवाएं तो बैक्व्यूम पंप से डलवाएं क्योंकि जब भी हमारा निव फ्रीज बनता है तो उसका बैक्व्यूम पंप से गैस डलती है कुछ मिस्ट्री होता है डाल देते हैं ऐसा नहीं करव ठीक है अब वैक्व्यूम हमने कर दिया है वहां से मेटर हमने कर दिया बंद जिससे के वारा दौरा बैक्व्यूम नहीं खेंचे और एंटिचों को यहां से डाल देंगे देख सकते हैं आप लोग इस प्रकार से एक हमने डाला आप डार्यक्लिया हमारी जो गैस हाड्टर क कर दाना है तो आप लोगों को डालने है झाहर लोगों को बता हुँआ है त्यसका डालने हमारा फ्रीज बंद हो गया लाइट भाग गई तो उसका प्रेशर आप लोगों को रखना है कि चालिस से पैंतालिस ठीक तो हमारी जो गया सा दोस्तों वो डल देख सकते हैं डल रही है रांग से कि देख सकते हैं अब अभी तक हमने फ्रीज को चालू नहीं गया था जब हमने आधी गैस जाल दी इसके बाद जैसे फ्रीज को चालू करा मेटर की सुई धीरे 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 नीचे की और जाने लग गई यानि कि कम्प्लीटली हमारा जो फ्रीज एक दम अच्छी तरीके से का करने लगा अब हलके हलके क्या काम करेंगे इसमें हम गैस को छोड़ते जाएंगे हलके हलके गैस को छोड़ते जाएंगे और यह भी चैक करेंगे इसका पीछे का कंडेंसर होता है जो हमारा पीछे का जाल होता है वह अच्छी तेके से गरम हो रहा है या नहीं हो रहा है फ् प्रीजर एकदम बढ़ी है तरीके से काम कर रहा है अगर सुरुष की आवाज बंद है तो समझ लीजिए हमारा जो फ्रीज है वो क्या है चोक हो चुका है आप लोगों को द्वारा सभी बैल्डिंग करना होगा सफाई करने होगी तभी गैस डालने होगी अन्हें आपका फ्र पर बहुत अच्छी तरीके से इसको बंद भी करना ठीक है अब देख सकते हैं खोड़ी सी और डालंगे मिल्टर की सुई हमारी फिर से ऊपर होते जा रही है और सुई को हम रखाएंगे इसको दस पर ठीक है कहां रखाएंगे दस पर जबतार नहीं आएगी दस से बारे के अब नलकी हम डारक लिक खोल देंगे तो दोस्तों मैं मानता हूं वीडियो आप लोगों को बहुत ही जवर्जस्त लगी होगी कि मैंने आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से शिकाया कि फ्रीज में गया से डाल जाती है तो आज के लिए धन्यवाद मिलते हैं कोई ने पुलनों बुले और विडियो को शेयर जरूर करतें जो आफ लोगों के मात्यम से दूसरे लोग भी शीख जाएं तो आज के लिए धन्यवाद को अब को कोशन दियो कोशन दियो को कि है की जाए की ढूए झाल झाल